Delhi और दिल्ली एन सी आर के करीब सौ स्कूलों को बम से उड़ाने की धमकी मिली, जिसके बाद स्कूल के कर्मचारियों और प्रशासन ने स्कूली बच्चों को घर जल्दी भेज दिया। इस मामले के सामने आने के बाद उपराज्यपाल सहित पूरा दिल्ली प्रशासन हरकत में आ गया है और तुरंत मामले में जांच शुरू कर दी है। दिल्ली पुलिस की अब तक की जांच में इस्लामिक स्टेट का कनेक्शन सामने आ रहा है। दरअसल जिस Email-ID से स्कूलों को धमकी भेजी गई थी उसमें इस्लामिक स्टेट द्वारा स्वारीम शब्द का इस्तेमाल किया गया है। यह शब्द इस्लामिक स्टेट अपनी प्रोपेगेंडा वीडियो में इस्तेमाल करता है, जिसके जरिए वे अपने विचारों को फैलाता है। पुलिस के सूत्रों ने बताया कि जिन स्कूलों को ईमेल के जरिए बम की धमकी मिली थी वे ईमेल रूस से स्थित सर्वर से आया है। सूत्रों का कहना है कि सभी स्कूलों को ईमेल भेजने के लिए एक ही I P address का इस्तेमाल किया गया था। इस धमकी के सामने आने के बाद दिल्ली के उपराज्यपाल विनय सक्सेना ने दिल्ली के एक स्कूल का दौरा किया और स्थिति का जायजा लिया। उन्होंने आश्वासन देते हुए कहा कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा और दिल्ली पुलिस ने मेल का पता कर लिया है।
मैं इस बात को दिल्ली की जनता को एश्योर करना चाहता हूं कि दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद है और हमारी कोशिश होगी कि हम किसी भी अप्रिय घटना को नहीं होने दें। दिल्ली पुलिस ने अभी पता कर लिया है कि ये मेल्स कहां से आ रहे हैं, जांच चल रही है। मैं इतना ही सिर्फ कहना चाहूँगा कि जो कल्प्रिट्स हैं बख्शे नहीं जाएंगे, उनको बहुत सख्त सजा मिलेगी जिन्होंने भी दिल्ली में अमन चैन को तोड़ने की कोशिश की है।
जो थ्रेट ईमेल है उसमें काफ़ी जो बातें लिखी गई हैं, काफ़ी डराने वाली बातें, अभिभावकों में एक तरह से भय का माहौल है, अफरा तफरी का माहौल है। अभिभावकों के लिए क्या कुछ आप कहना चाहेंगे?
वो ठीक है, कुछ फोर्सेस हैं जो इस तरीके की हरकतें कर रही हैं। जैसा मैंने कहा कि दिल्ली पुलिस उस पर काम कर रही है, हमको लीड्स मिल रहे हैं और उनको पकड़ लिया जाएगा और बहुत सख्त कार्रवाई की जाएगी। और मैं एक बार फिर दिल्ली की जनता को एश्योर करना चाहता हूं कि दिल्ली पुलिस हमारी पूरी तरीके से मुस्तैद है। हम हर बात का ध्यान रख रहे हैं कि कोई भी किसी तरीके की अपनी घटना न हो।
वहीं दिल्ली सरकार में शिक्षा मंत्री आतिशी ने विश्वास दिलाते हुए कहा कि हम बच्चों को सुरक्षित वातावरण दिलाने के लिए प्रतिबद्ध हैं और अभिभावकों को परेशान न होने की बात कही है।
देखिए, स्कूल्स खुले रहेंगे। आज भी जिन स्कूलों में पेरेंट्स आए और उन्होंने कहा हम अपने बच्चों को वापस लेकर जाना चाहते हैं, हमने उनको अलाउ किया है। लेकिन जिन बच्चों के पेरेंट्स स्कूलों में नहीं आए हैं उनके लिए पढ़ाई चल रही है। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम बच्चों को एक सेफ और सिक्योर लर्निंग एनवायरनमेंट दें। इसमें दिल्ली सरकार और दिल्ली पुलिस दोनों मिलकर लगातार इस पे काम कर रही है। मैं दिल्ली के लोगों से और खासकर के पेरेंट्स से ये कहना चाहूंगी कि वो पैनिक ना करें। अभी कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है जिससे हमें बहुत ज्यादा चिंता करने की जरूरत है, जिसमें हमें पैनिक करने की जरूरत है। हम दिल्ली पुलिस से लगातार टच में हैं। स्कूल्स पर एक पैनी नजर रखी जाएगी। दिल्ली पुलिस भी लगातार इन स्कूलों की चेकिंग कर रही है और कल से नॉर्मल तरीके से स्कूल चलेंगे।
जैसे ही धमकियों की खबर फैली, दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक बयान जारी करते हुए किसी भी प्रभावित स्कूल में कोई खतरनाक उपकरण या संदिग्ध गतिविधि नहीं पाए जाने की पुष्टि की। आज दिल्ली के कुछ स्कूलों में बम होने के झूठी कॉल और मेल आए। दिल्ली पुलिस को कहीं भी कुछ भी प्रतिकूल संदिग्ध नहीं मिला। हमारे सभी छात्र और शिक्षक सुरक्षित हैं। सभी से अनुरोध है कि घबराएं नहीं। माता पिता को राहत देने के लिए छात्रों को उनके माता पिता के साथ जाने की अनुमति दी गई है। इस बीच माता पिता के बीच घबराहट और उन्मत्त खोजों को रोकने के लिए गृह मंत्रालय ने पहले एक आधिकारिक बयान जारी किया, जिसमें कहा गया कि ईमेल एक फर्जी प्रतीत होता है।